यूस एटी इंडिया पाकिस्तान में नेशनल असेम्बली और प्रांतिय चुनाव के लिए वोटिंग खत्म होने के तीन दिन बीज जाने के बाद भी पूरे नतीजे सामने नहीं आ पाए हैं यहां किसी भी पार्टी को बहुमत नहीं है इमरान खान के समर्थ तक निर्दली उम्मीदबार 100 सीटों के साथ सबसे आगे बताया जा रहे नवास की पाथी 73 सीटों के साथ दूसरे नमबर पर है इस बीज जेल में बंद इमरान खान की पीटे आई और बिलावल भुटों की पीपी ने कई सीटों पर धांदली के भी आरोफ लगा दिये हैं दरसल पाकस्तान की नैशनल असेमली में कुल 336 सीटे हैं इनमें से 265 सीटों पर चुनाव कुए एक सीट पर चुनाव टाल दिये गए हैं जबकि एक सीट एने 88 के नतीजों को खारिज कर दिया गया है यहां 15 फरवरी को फिर से वोटिंग होगी बाकी 70 सीटे रिजॉव हैं सरकार बनाने के लिए 134 सीटों पर बहुमत होना जरूरी है पाकस्तान में मुख्यरूप से 3 पार्टियों के बीच मुकाबला है इनमें पाकस्तान मुस्लिम लीग नवास PMLN पाकस्तान तैरी के इंसाफ यानि PTI और पाकस्तान पीपल्स पार्टी यानि की PPP शामिल है लेकिन 3 पार्टियों को बहुमत नहीं मिला है इसे ग्राफिक्स के जरीए समझे कि कुल सीटे कितनी है बहुमत का आकड़ा क्या है ये के करके आपको बता दें देखे 265 पुल सीट है बहुमत का जो आकड़ा है 134 का है अब यहाँ पर किस पार्टी को कितनी सीट है, IND यहाँ पर 100 सीटों पर, PMLN 73 सीटों पर, इसके अलावा PPP 54 सीटों पर और जो बाकी पार्टिया है वो 20 सीटों पर, मुख्य जो मुकाबला है वो तीन पार्टियों के बीच में है लेकिन बहुमत का आकड़ा कोई भी पार्ट चूती हुई यहाँ नजर नहीं आ रही है और इसे से जुड़ी हुई एक और ब्रेकिंग यूज यह है, पाकिस्तान में आम चुनाओं में किसी एक पार्टी को बहुमत ना मिलने के बाद, वहाँ के आर्मी चीफ असीम मुनीर का बहुत बड़ा बयान सामने आया उन्होंने कहा कि देश को अराजकता और विभाजन की राजनीती से आगे बढ़ाने के लिए एक इस्थिर सरकार की जरूरत है, एक ऐसी सरकार जो पाकिस्तान की विविधता और बहुलवात के साथ साथ लोकतांत्रिक ताकतों का प्रतिनिधित्व कर सके प्रतिश के प्रियागराज में माग मेले के दौरान एक टेंट में भयंकर आग लगने से देशत मच गई वहाँ सुबह के वक्त जब आग लगी तो बड़ी संख्या में लोग उसके सकति AI का में लोग लोकतांत्र आग लो Basती ही के लोग लोगने से देशक सैं़ वहाँ समय वहा है लोग